Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको class 12 सब्जेक्ट english की जो बुक है vistas, उसका chapter number 5 shoot wizard hit mommy John Updike द्वारा लिखा हुआ, उसकी समरी करवाने जा रहा हूँ। स्टूडेंट, इससे पहले कि मैं इसकी समरी स्टार्ट कराऊँ, एक बार याद दिला देना चाहता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं इसमें आपको प्लस टू क्लास के सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूडिंग english की वीडियोज़ रेगुलर बेसिस पे अपलोड कर रहा हूँ और आपको सारा कोर्स पूरा कराऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी summary. It was a Saturday evening, ये सैटरडे इवनिंग थी। Every evening Jack told his daughter Jo a story out of his head. वो अपने मन में ही से ही, अपने दिमाग से ही जो भी उसके स्टोरी, अ, कोई बनती थी वो अपनी डॉटर को, अपनी बेटी को सुनाता था जैक, ठीक है, हर शाम को। Okay, this custom began when she was 2, ये तब से शुरू है जब वो 2 साल की थी। Now he had been telling her bed time story for almost 2 year. अब वो अब उसको तो बेड टाइम स्टोरी सुना रहा है रात को सोने के वक्त, लगभग 2 साल हो गया। His story had a central character named Roger a small creature. उसकी स्टोरी का जो सेंट्रल करेक्टर, मेन करेक्टर था, हीरो था, वो था रॉजर अ स्मॉल क्रिएचर, छोटा सा जीव। It could be a Roger fish, Roger squirrel और Roger chipmunk, but it was Roger skunk, ठीक है। The Roger skunk smelled so bad that none of other woodland creatures would play with him. वो इतना गंदा था कि, वो स्टोरी सुना रहा है, सुना रहा है उसको अपनी बेटी को कि वो इतना गंदा क्रिएचर था कि दुनिया में कोई भी उसको पसंद नहीं करता था, वुडलैंड में, मतलब उसकी दुनिया में, जंगल में। They called him stinky skunk and then they would run away. वो उसको स्टिकी बोलते थे और भाग जाते थे। Roger skunk, skunk, uh, would stand there all alone, वहाँ वो अकेला खड़ा रहता। Tears would fall from his eyes, आंसू उसकी आंख से बहने लगते। Jo asked if he would not see the owl, क्या उसने कभी आउल नहीं देखा? Jack said that Roger skunk walked along very badly to a very big tree, ठीक है। There was a huge wise old owl on the top most pointed end of the tree. वो पॉइंटेड एंड पे सबसे एक बूढ़ा पुराना आउल उल्लू बैठा रहता था सबसे ऊपर टॉप में। Roger skunk told the owl that all other animals ran away, कि उसको बताता कि सारे एनिमल उसको देख के भाग जाते हैं, because he smelled very bad, क्योंकि वो उसकी बदबू बहुत, क्योंकि वो बहुत बुरी बदबू कर देता है। The owl admitted that he did so. Owl ने भी कहा कि हाँ ये सच है। Roger skunk cried, cried very hard, वो बड़ा बुरी तरह रोने लगा। He wanted to know what he could do, उसने कहा कि मुझे क्या करना चाहिए। The owl suggested how going to the wizard, उसने कहा कि तुम एक विजार्ड के पास जाओ। The owl advised Roger skunk to go through the dark woods, उसने कहा कि तुम घने जंगल में से आगे गुजरते हुए जाओ। Under the apple tree into a swamp and there should be the wizard house over a little river, कि उसके छोटी नदी के पास उसको विजार्ड का घर मिल जाएगा। On reaching the little white house Roger skunk Rapped on the door, a tiny old man came out. उसने दरवाज़ा खटखटाया तो एक छोटा आदमी, पूरा बूढ़ा आदमी बाहर आया with a long white beard और एक लंबी सफ़ेद दाढ़ी के साथ and a pointed blue hat और एक पॉइंटेड ब्लू हैट थी नुकीली। He observe that the creature smells awful और उसने ऑब्जर्व किया कि इस क्रिएचर की जो रॉजर आया है उसको बहुत बुरी स्मेल कर रहा है। Roger Skunk said the huge wise old owl had told him that he could help him. Roger Skunk ने उसको बताया कि उसको बूढ़े पुराने और बुद्धिमान आउल ने बताया कि तुम उसके पास जाओ, वो तुम, कि मैं तुम्हारे पास आऊँ कि तुम उस, मेरी मदद करोगे। The wizard found his magic wand, उसने अपनी मैजिक वैंड वैंड ढूंढी and asked Roger Skunk what he wanted to smell like. वो तुम किस तरह का की स्मेल करना चाहते हो। Roger thought that and said roses, उसने कहा कि मुझे रोजेज की स्मेल में बना दो। He chanted a magic spell, उसने मैजिक कोई मंत्र पढ़ा। All of sudden he the whole inside of the wizard's house was full of the smell of the roses, और उसका विजार्ड का सारा जो घर था वो उसे रोजेज से बढ़ गया, भर गया, मतलब गुलाब की खुशबू से भर गया। The wizard asked seven pennies for the work, उसने सेवन पेनीज मांगी। Roger Skunk had only four pennies, उसके पास सिर्फ चार पेनीज थी। And he began to cry, वो फिर रोना शुरू कर दिया। The wizard directed him to go to the end of the lane, उसने कहा कि तुम गली के एंड तक जाओ and turn around three times, और तीन तक तक वापस जाके आओ तीन बार। And look down the magic well, और मैजिक वेल की तरफ देखो। Roger Skunk did so and found three pennies in the magic well, और उसने वहाँ ऐसा किया और देखा कि उसमें तीन पेनीज पड़ी हुई हैं। He took them to the wizard, उसने वो टुक विजार्ड को दे दी, ठीक है। He was now very happy, अब वो बहुत खुश था। He ran out of the woods, वो जंगल से बाहर भाग गया, ठीक है। The other creatures gathered around him, वो सारे क्रिएचर्स बाकी जो जानवर थे उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए। Because he smelled very good, क्योंकि अब वो बहुत अच्छी स्मेल दे रहा था। They played various games the children play, वो बहुत गेम्स खेल रहे थे जो चिल्ड्रन खेल रहे थे। They played and laughed all afternoon, और वो खेलते रहे और सारे दोपहर को वो हँसते रहे। Then it began to get dark, तब वो अंधेरा हो गया। They all ran to run to their mummies, वो अपनी ममीज़ के पास चले गए, बाद में माताओं के पास चले गए, ठीक है। सो जो that Joe thought that the story was all over, जो को लगा कि स्टोरी खत्म हो गई, जो जो उसकी जैक की बेटी है। Jack didn't like that she should take anything for granted, Jack ने उसको बताया कि तुम्हें कोई भी चीज़ टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेनी चाहिए, कैजुअली नहीं लेनी चाहिए। He continued the story for, उसने फिर आगे स्टोरी कंटिन्यू करी कि Roger Skunk's mother asked him about the awful smell, उसने कहा कि तुम्हारी वो बदबू क्यों नहीं आ रही। He was surprise, उसने हैरानी प्रकट की and added that he smelled like rose, की वो अब उसके खुशबू आ तो रही है गुलाब की। She then asked who had made him the smell like that, उसने कहा कि तुम्हारी ये खुशबू किसने दी है। He said that it was wizard, उसने विजार्ड को बताया कि वो एक विजार्ड के पास गया था। Mummy asked him to come to her with her, उसके साथ आओ। And they were going to right back to that awful wizard, और वो उस विजार्ड के पास दोबारा जाना चाहते हैं।
ठीक है जी। Skunk protested that all the animals would run away. उसने कहा कि अगर दोबारा मेरी बदबू, गंदी बदबू वापस आ जाएगी तो सारे जो मेरे जान दोस्त, जानवर दोस्त हैं वो मेरे से फिर दूर भाग जाएँगे। ठीक है जी। हाँ। She said that he used to smell a way little skunk should be. उसने कहा कि वो उसको ऐसा ही दिखना चाहिए जैसा कि लिटिल स्कंक को होना चाहिए। She took an umbrella and went back to the Roger Skunk with Roger Skunk, और उसके साथ वो दोबारा वापस चली गई। She hit the wizard right over his head. उसने उसके विजार्ड के सिर पर मारा, बड़ी जोर से हिट किया। Wizard said okay. Roger Skunk smelled very bad again. उस और दोबारा वो बड़ा बुरी तरह स्मेल करने लगा। He was no longer smelled like that of roses. अब दोबारा उससे वो वैसी खुशबू नहीं आ रही थी। So Jo put her head hand out of the touch out to touch his lips and said, और उसने कहा कि वो तो ऐसा क्यों है। Then the wizard hit her on the head and didn't change the little skunk back, और उसने लिटिल स्कंक बैक को चेंज कर दिया। Her father continued the story in his own fashion. उसने अपने तरीके से स्टोरी सुनाता गया। Skunk had and his mother went home. Skunk और उसकी मदर वापस चले गए। They heard the sound of the train. उन्होंने ट्रेन की आवाज़ भी सुनी। When daddy arrived home, उनके पिता भी घर आ चुके थे। They had their supper. उन्होंने अपना रात का खाना खाया। Jack describe the various item of their supper. Jack ने डिस्क्राइब किया कि वो क्या क्या चीज़ें खा रहे थे। एंड स्टोरी वाज ओवर, और स्टोरी खत्म होगी। Little Joe was not satisfied with the way her father had ended the story. जो को सेटिस्फेक्शन नहीं हुई कि ये स्टोरी जिस तरीके से उसके पिता ने खत्म की है। She asked whether the other little animals didn't run away, कि क्या दोबारा दूसरे जानवर दोबारा उसे नहीं भागे क्योंकि अब वो दोबारा बदबू दे रहा था। Jack told her that it in a little while they got used to the way he was and didn't mind it all. उसने कहा कि वो पहले जैसा ही कर रहा था, बदबू वाला होता, लेकिन अभी बाकी उसको माइंड नहीं कर रहे थे। Jo said that that he was a stupid mummy. उसने कहा कि वो एक स्टूपिड मम्मी थी। जैक ने कहा she wasn't सो, नहीं, वो कहते नहीं उस स्टूपिड मम्मी नहीं थी उसकी। Jo felt he was defending his own mother to her और समथिंग एज और वो कहते वो अपनी माँ को का बचाव कर रहा है इसलिए वो ऐसा कह रहा था। Jack asked her to put her head head in the pillow. Jack ने उसको कहा कि तुम अपना सिर पिल्लो पे रखो and have a good long nap, और एक लंबी नींद सो जाओ, अच्छी नींद सो जाओ। So asked her father to tell the story the next day, और कहा कि तुम्हें तुम मेरे को स्टोरी नेक्स्ट डे सुनाओ। That wizard took that magic wand and hit the mummy right over the head, और उसने कहा कि वो मैजिक वांड लेके आए और अपनी मम्मी के सिर पे दे मारे। Jack said that he was that was not the story. Jack ने कहा कि ये कोई स्टोरी नहीं है। ही स्ट्रेस्ड द पॉइंट, उसने अपनी बात को रखा। Little skunk loved his mommy over than he, वो अपनी माँ को अपने से ज़्यादा प्यार करता था। So he loved all the other little animals and she knew what was right, और उसकी माँ को पता था कि उसके लिए क्या ठीक है। Jo again asked her father to say the next day that the wizard hit that mummy. She insisted that he shouldn't he should say so. Jack promised to say it To it. He asked her to have a rest and stay on the bed. He praised her as a good girl. उसने उसकी तारीफ भी की कि जो एक अच्छी लड़की है, लेकिन जो उस अपने पापा को मनाना चाहती थी कि स्टोरी की उसको अच्छी तरह बताओ या उसको मनाओ कि पापा उसको ठीक तरीके से स्टोरी सुनाए। जैक क्लोज द डोर, उसने क्लोज कर दिया door and went down stair, और नीचे सीढ़ियों में चला गया। His wife Clare Claire had spread the newspaper, उसने न्यूज़पेपर को बिछा दिया and open the paint can, और पेंट कैन को ओपन कर दिया। She was wearing an old shirt of his on the top of maternity smock. She was stroking the chair rail and dipped brush, और उसने ब्रश डुबो दिया। He heard footsteps upstairs, उसने ऊपर कदमों की आवाज़ सुनी। He shouted to beat John on the buttocks, उसने जॉनाइन को बटक पे मारा उसके। Then the footsteps waved, तो फुटस्टेप फिर रुक गए। Claire observed that it was a long story. He simply said the poor kid. He watched his wife working hard on the wood work. उसने देखा कि उसकी पत्नी वुड वर्क बड़ी मुश्किल से मेहनत का काम कर रही है। It include a cage of moulding and rails and base board all around them. He felt caught in an ugly middle position. He also felt his wife's presence in the cage with him. उसने प्रेजेंस भी उसकी फील की उस पिंजरे में। But he didn't want to speak with her, पर उसके साथ बात नहीं करना था चाहता था। Work with her, touch her, anything, कुछ भी नहीं करना चाहता था। He watched everything with utter awareness, और बड़ी अवेयरनेस से उसको देखता रहा। ठीक है जी, तो ये सारी थी स्टोरी की समरी। ठीक है जी, इसी के साथ ये वीडियो मैं कंक्लूड करता हूँ। आई होप कि आपको ये समरी इजी लगी होगी और समझ आ गया होगा। ठीक है जी, इससे अगली वीडियोज़ में मैं आपको क्वेश्चन आंसर भी करा दूंगा इसके। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियोज़ देखते रहिए। ओके जी, डन।